चाहे कपड़े हो, ग्रोसरीज हो, दवाइयाँ हो या हो कोई भी घर का अन्य सामान, और आपको चाहिए हो इंस्टेंट डिलीवरी, अभी डाउनलोड करिए big bliss app. Big bliss app पहुंचाएगा सारा सामान 10 मिनट में। बिग ब्लिस ऐप है खुशियों की अपनी दुकान।
महाराष्ट्र के वाशिम में soyabean के दामों में तेजी देखी जा रही है, जिससे जिले में soyabean की आवक भी बढ़ने लगी है। पिछले एक सप्ताह से soyabean की मांग में वृद्धि होने से जिले के बाजार समिति में अभी soyabean के दरों में भी तेजी आ गई है। कुछ दिनों के पूर्व 5,500 रुपये से 6,000 रुपये के दरमियान चल रहे soyabean के दर अभी 7,000 रुपये प्रति क्विंटल पहुंच गए हैं, जिससे soyabean की आवक भी बढ़ने लगी है। वापसी की बारिश से soyabean को नुकसान हुआ है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर 2020 में उत्पादन घटने से उस समय soyabean का दर प्रति क्विंटल 11,000 रुपये तक पहुंच गया था, जिससे गत मौसम में किसानों ने soyabean की बुआई की ओर अपना रुझान बढ़ाया था। जिले में कुल 3,02,692 हेक्टेयर पर soyabean की बुआई हुई थी, लेकिन यह फसल निकालने पर आने पर वापसी की बारिश से soyabean को नुकसान हुआ था, जिससे उत्पादन घटकर स्तर भी घट गया था। इसमें भी बाजार में दरों में चढ़ उतार होने से किसान संभ्रमित हो गए थे। अनेक किसानों ने दर वृद्धि की प्रतीक्षा करते हुए soyabean घर में रखा हुआ है। गत महीने में soyabean के भाव 6,000 से भी कम मिलने से किसानों में फिर चिंता व्याप्त हो गई थी। इस दौरान अभी सोमवार मंगलवार को मुख्य बाजार समिति में soyabean को औसतन 6,500 रुपये से अधिक दर मिला है। सोमवार को यहां पर प्रति क्विंटल 6,895 रुपये का दर मिला है, जिससे अब यह दर 7,000 रुपये पार करने की उम्मीद से बाजार समिति में soyabean आवक भी बढ़ने लगी है। बाजार समिति में बीज कंपनी के बिजवाई के लिए soyabean खरीद कर रहे हैं। इस दर्जे की soyabean की आवक लेकिन अधिक नहीं है, जिससे अपेक्षित चढ़ उतार भी बाजार में नजर आ रही है। दर वृद्धि के आस लगाए हुए अनेक किसानों ने soyabean घर पर संग्रहित रखी हुआ था, लेकिन अब दरों में वृद्धि होते देखकर soyabean बिक्री के लिए आने पर किसान जोर दे रहे हैं। Bureau report, market times TV.